दोस्तों, अगर आपका honeygain का पेमेंट फेल हो गया है या किसी कारणों से आपका honeygain का पेमेंट रिजेक्ट हो गया है, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फेल पेमेंट को, जो रिजेक्टेड पेमेंट है, उसको आप अपने वापस अकाउंट में कैसे ले सकते हैं और ये फेल क्यों होता है, इसका रीज़न क्या है, वो आज हम पूरा समझेंगे डिटेल में। थोड़ा सा वीडियो अगर लंबा बने तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक honeygain के यूज़र हैं और आप honeygain से अर्निंग करते हैं तो कई बार आपको ये प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा होगा कि आपका पेमेंट रिजेक्ट हो गया। तो दोस्तों, इस वीडियो को थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे। आपसे रिक्वेस्ट मेरी यही है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आपके लिए बड़ी मेहनत से वीडियो बनाते हैं। सबसे पहले समझते हैं दोस्तों, honeygain पेमेंट कैसे करता है। तो दोस्तों, honeygain चार चरणों में पेमेंट करता है। वो चार चरण इस प्रकार हैं। honeygain पहले तिपल्टी को पेमेंट भेजता है, तिपल्टी पेपाल को भेजता है और पेपाल बैंक को पैसा भेजता है। honeygain से पैसे बैंक तक आने में चार स्टेप, चार बैरियर होते हैं और इन चार बैरियर को पार करके आपका पेमेंट आपके बैंक में सक्सेसफुली पहुंचता है। अगर इन चार बैरियर में कोई भी एक स्टेप में प्रॉब्लम आ गई तो आपका पेमेंट वहीं रुक जाता है। तो दोस्तों, कई बार क्या होता है कि आपका पेमेंट अगर रिजेक्ट हो गया तो वो वापस honeygain के एप्लीकेशन में भी नहीं आता है, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। तो मेरे साथ भी सिमिलर केस हुआ है, मैं आपको बताऊंगा कि मैंने किस प्रकार से अपना पेमेंट को वापस लिया। तो honeygain का जो पेमेंट होता है वो सबसे ज़्यादा जो रिजेक्ट होता है उसकी वजह होती है पेपाल। अगर आपका पेपाल अकाउंट बैन हो गया है या ब्लॉक हो गया है तो आपका पेमेंट रिजेक्ट कर दिया जाता है। जब आपका पेमेंट रिजेक्ट होगा तो आपको honeygain की तरफ से एक मेल आ जाएगा कि your payment has been rejected. तो ठीक है, आपको समझ में आ जाएगा कि आपका जो पे आउट आपने लगाया है वो रिजेक्ट हो गया है। तो honeygain पहले तिपल्टी को पैसा भेजता है, फिर तिपल्टी पेपाल को भेजता है। तो चूंकि पेपाल में पैसा नहीं पहुंच पाया क्योंकि आपके पेपाल में प्रॉब्लम थी, तो आपका जो पैसा है वो तिपल्टी पर ही रहता है। अब तिपल्टी क्या है? तिपल्टी एक संस्था है जो honeygain से टाई अप रहती है और honeygain का जो भी पेमेंट है वो तिपल्टी वाले पहले लेते हैं और फिर बाद में वो ट्रांसफ़र करते हैं पेमेंट हनी पेपाल को। तो तिपल्टी के पास अगर आपका पेमेंट फंस गया तो आप उसे वापस कैसे लोगे? सबसे पहले मैं आपको स्टेप बताता हूँ कि आपको करना क्या है। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी जो कि तिपल्टी का है। आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप तिपल्टी के पेज पर पहुंच जाएंगे और उसमें आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन कैसे करोगे? आपका जो honeygain का अकाउंट है आपको उससे लॉगिन करना है। honeygain में जो आप ईमेल डालते हो और जो पासवर्ड डालते हो सेम आपको तिपल्टी के उस पेज पर डाल देना है, तो आप तिपल्टी के पेज पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। मैं आपको साइड स्क्रीन पर भी दिखा रहा हूँ। तो आप जैसे ही यहाँ पे रीडायरेक्ट हो जाओगे तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना पेमेंट चेक करना है। पेमेंट हिस्ट्री में आप जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रिजेक्ट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों, आपका पेमेंट रिजेक्ट हो गया और वो तिपल्टी में पड़ा है, आपको ये कंफर्म हो गया। अब आपको क्या करना है, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक ईमेल आईडी मिलेगी। वो ईमेल आईडी है तिपल्टी वालों की, ठीक है। तो उस ईमेल आईडी पे आपको मेल भेजना है कि सर My payment has cancelled, और अपना पूरा रीज़न लिख दीजिए इंग्लिश में आप कि मेरा पेमेंट कैंसिल हो गया है और वो तिपल्टी पे स्टक होकर रह गया है। मैं चाहता हूँ कि आप मेरा तिपल्टी पे जो पेमेंट फंसा हुआ है वापस से मेरे honeygain में ट्रांसफ़र कर दिया जाए। आप अपने नीचे honeygain का ईमेल आईडी लिख सकते हैं। तो तिपल्टी वाले उस पर रिस्पॉन्स करेंगे 1 से 2 दिन के अंदर, और वो रिस्पॉन्स करेंगे कि भाई आप अपना पेपल अकाउंट ठीक कर लीजिए, हम आपका पेमेंट आपके पेपल में डाल देंगे। तो आपको फिर से एक मेल डाल देना है कि प्लीज़ आप हमारा जो पेमेंट है वो हमारे honeygain के अकाउंट में आप वापस कर दीजिए, get back my payment to my honeygain account, ऐसा आप करके पूरा मेल लिख दीजिए। फिर वो लोग क्या करेंगे, 1 से 2 दिन के अंदर आपका जो तिपल्टी पे जो पेमेंट फंसा हुआ है वो वापस आपके honeygain एप्लीकेशन में ट्रांसफ़र कर देंगे और आपके honeygain में जो पेमेंट था वो वापस से शो करने लगेगा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, अब आपको अपना पेपल का करेक्शन करना है। पेपल का करेक्शन किस प्रकार से, जनरली पेपल पे कुछ ना कुछ कारणों से ये अकाउंट बंद हो जाता है, तो उसके ऊपर तो हम फिलहाल बात नहीं करेंगे, नहीं तो हमारा वीडियो 15 मिनट का बन जाएगा, तो इतना तो आप लोग देखोगे नहीं। तो honeygain, तो पेपल पे किस प्रकार से हमारा अकाउंट बैन होता है, सस्पेंड हो जाता है, तो अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो उसके ऊपर भी हम अलग से एक वीडियो बना देंगे। तो फिलहाल आपको क्या करना है, आपको अपना पेपाल का अकाउंट ठीक कर लेना है, वहाँ के कस्टमर केयर से बात करके जो भी आप करें अपना पेपाल अकाउंट करेक्शन करें। उसके बाद आप वापस से आप जो पे आउट है, आप पे आउट पे क्लिक करें, honeygain एप्लीकेशन में जाके पे आउट पे क्लिक करें, फिर honeygain आपके पेमेंट को तिपल्टी भेजेगा। चूंकि अब आपका पेपाल अकाउंट ठीक हो चुका है तो तिपल्टी वाले 2 दिन के अंदर आपका पेमेंट पेपाल के लिए ट्रांसफ़र कर देंगे। और पेपाल में 3 से 4 दिन लगते हैं पैसा आने में, और आपका पैसा जैसे ही पेपाल पे आएगा फिर आपका पैसा डायरेक्ट बैंक में आ जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों जानने वाली चीज़ ये है कि आपको तिपल्टी से कांटेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तिपल्टी से कांटेक्ट करने के लिए मैंने उनकी ईमेल आईडी भी दे रखी है उनसे चैट करने के लिए मेल पे, प्लस मैंने तिपल्टी का जो पेज होता है जहाँ पे आप लॉगिन करके अपना पेमेंट का स्टेटस देख सकते हैं, तो वो भी दे रखा है। तो लिंक पे जाइए, अपना पेमेंट का जो स्टेटस है वो भी आप चेक कर सकते हैं, प्लस ईमेल से आप उनसे बात भी कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना हमारा चैनल। और अगर आपका जो कोई क्वेरी है, कोई डाउट है, जैसे कि पेपल के बारे में मैंने बताया, डिटेल में ज़्यादा नहीं बताया, अगर आपको उसके ऊपर भी वीडियो देखनी है तो आप कमेंट कर सकते हैं, उसके ऊपर हम डेडिकेटेड एक वीडियो बना देंगे। फिलहाल अब हम मिलेंगे नए वीडियो में।